मेरे प्रिय बहनों, भाइयों, भांजे और भांजियों, अपने प्रिय प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हम सब कोरोना के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। प्रधानमंत्री दूरदर्शी है, समय रहते ही उन्होंने खतरे को पहचाना और कोरोना के खिलाफ लड़ाई में सारे देश को एक सूत्र में बांध दिया। समय रहते हमने लड़ाई प्रारंभ की और इसलिए हम पूरी तरह से सफल भले ना हुए हों, लेकिन दुनिया के कई देशों में जहां संकट बड़ा और गहरा है, इटली, स्पेन, अमेरिका इस संकट की भयावहता से जूझ रहे हैं, वहां भी इस संकट को नियंत्रित करने में सफल जरूर हुए हैं। लेकिन लड़ाई बड़ी है, लंबी है, कड़ी है। मैंने 23 तारीख की रात को 9 बजे मुख्यमंत्री पद की शपथ ग्रहण की और 10 बजे वल्लभ भवन में कोरोना के खिलाफ बैठक लेके इस लड़ाई को प्रारंभ कर दिया। आप सबके सहयोग से हम सफल होंगे, ये मेरा विश्वास है। लेकिन प्रिय बहनों और भाइयों, आओ हम उनका अभिनंदन करें जो कोरोना की जंग में योद्धा है। हमारे डॉक्टर, हमारी नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ, हमारे पुलिस के जवान, हमारे कर्मचारी अलग-अलग विभागों के, हमारे अधिकारी, पत्रकार मित्र, जान हथेली पर रख के खुद को जोखिम में डाल के आपकी जिंदगी बचाने में लगे हुए हैं। प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन घोषित किया, आप सबने भी उसे सफल बनाया। मेरे मित्रों, इस जंग से लड़ते लड़ते इंदौर के हमारे टीआई खुद संक्रमित हो गए, लेकिन उनका जज्बा ऐसा था कि अस्पताल में लेटे लेटे वो मोबाइल फोन पे वहीं से निर्देश दे रहे थे। डॉक्टरों के कहने पर उनसे मोबाइल फोन मुश्किल से वापस लिया जा सका। एक नहीं अनेकों पुलिस के हमारे जवान जुटे हुए हैं, अधिकारी जुटे हुए हैं, हमारे डॉक्टर खुद संक्रमित होने का खतरा उठा के जूझ रहे हैं। इंदौर की दुर्भाग्यपूर्ण घटना में जिनके साथ दुर्व्यवहार हुआ, पथराव हुआ, दूसरे दिन वो डॉक्टर भाई बहन फिर उसी मोहल्ले में लोगों की जिंदगी बचाने निकल पड़े। हर एक विभाग के अधिकारी कर्मचारी जो इस काम में लगे हैं, यहां तक कि मेरी टीम में लगे हुए, मेरे साथ टीम में लगे हुए काम कर रहे अधिकारी साथी भी संक्रमित हो गए, लेकिन हौसला नहीं टूटा, हिम्मत नहीं हारी। हम लगातार लड़ रहे हैं इस विश्वास के साथ कि जीतेंगे, आपके सहयोग से जीतेंगे। और जीतने के एक बड़ा उपाय, सबसे प्रभावी उपाय, लॉकडाउन को सफल बनाना, खुद को अपने घर तक सीमित रखना, प्रधानमंत्री जी ने जो लक्ष्मण रेखा बताई है उसको पार न करना है। मेरे प्रिय बहनों और भाइयों, इलाज की हर संभव व्यवस्था करने का हमने प्रयास किया है। आप देख रहे हैं कि प्रदेश में भी लगातार पॉजिटिव प्रकरण बढ़ते जा रहे हैं, मरीजों की संख्या बढ़ रही है, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। इलाज की सुविधाएं हम लगातार बढ़ाते चले जा रहे हैं। अब रोज 500 टेस्टिंग करने में हम सक्षम हैं, इसको बढ़ा के हम 1000 तक पहुंचाएंगे। हमारे पास पीपीई किट नहीं थे पहले। मुझे कहते हुए खुशी है कि पीपीई किट हमने खुद बना लिए। स्थानीय कंपनियों से हमारे काम में लगे अधिकारियों ने बात करके उनको बनाने में सफलता प्राप्त की है, जिसको भारत सरकार ने मान्यता दी है। अब और सुरक्षा के साथ हमारे डॉक्टर्स, हमारे पैरामेडिकल स्टाफ, काम में लगे हमारे बाकी कर्मचारी साथी, भाई बहन कोरोना से लड़ सकेंगे। दवाई की भी कोई कमी नहीं है। मास्क बनाए गए हमारी स्व सहायता समूह की बहनों ने, कई कई संस्थाओं ने बड़े पैमाने पर मास्क बनाए। और मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर बने मास्क की कमी हो तो चिंता मत करना, होममेड मास्क भी बनाया जा सकता है। और होममेड मास्क कैसे बनाते हैं ये मैं आपको बता रहा हूं। कोई भी सूती कपड़ा, उसके 3 फोल्ड कर लें, ये ये मैंने लपेट के इसके चार फोल्ड किए, तीन भी किए जा सकते हैं। कपड़ा साफ होना चाहिए, साबुन से धुला हुआ होना चाहिए। विशेषकर गांव में रहने वाले बहनों और भाइयों, अगर मास्क नहीं मिल पा रहे तो चिंता मत करो, हम पहुंचाने की हर संभव कोशिश कर रहे हैं। आप इस सूती कपड़े का इस्तेमाल, गमछे का इस्तेमाल मास्क के रूप में कर सकते हैं। अपने नाक और मुंह को ढक लीजिए और इसको पीछे बांध दीजिए, ये आपका मास्क तैयार हो गया। होममेड मास्क बनाइए, उनका उपयोग कीजिए, लेकिन सावधानी के लिए बहुत जरूरी है। इस लड़ाई में हमारे वो मजदूर भाई और बहन जो दूसरे प्रांतों में रहते थे, बड़ी संख्या में अपने प्रदेश में आए हैं, वो अपने अपने गांव में पहुंचे। ये वायरस अगर फैला तो विदेशों से आने वालों के कारण फैला, बाद में इसमें और इजाफा हुआ, लेकिन गरीब मजदूर जो वापस अपने अपने गांव पहुंच गए, उनको हर आवश्यक व्यवस्थाएं बनाने में सहयोग किया गया। वो वहां क्वारंटाइन में रहे, घर में भी आइसोलेशन में रखने की व्यवस्था की गई, उनके चेकअप की व्यवस्था, और इसके बाद अगर कोई बीमार है तो उसके इलाज की व्यवस्था करने का प्रयास किया गया।